इस समय बारिश का मौसम है और सभी के यहाँ चाय के साथ कुछ ना कुछ टेस्टी और चटपटा तो बन ही रहा है। तो चलिए आज लेकर आई हूँ नाश्ते की एकदम नई रेसिपी और वो भी कच्चे चावल और कच्चे आलू के साथ। आज हम मैदा, सूजी, बेसन या किसी तरह का आटा कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ दो चीज़ों से ये टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। तो चावल को मैंने आधा घंटे पहले पानी में भिगो दिया था। चावल आप कोई भी ले सकते हैं, जो भी आप खाते हैं। और यहाँ पर साथ में मैंने लिए हैं कच्चे आलू। कच्चे आलू को मैंने छीलकर इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। साथ में कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दीजिए तो आपका समय भी बच जाएगा और आलू भी कट हो जाएँगे। इसके ऊपर हम एक इस तरह से जाली वाली छन्नी रखेंगे और जो भी हमने आलू कट करके रखे हैं उनको हम यहाँ पर अच्छे से फैला देंगे। हमें आलूओं को यहाँ पर चार से पाँच मिनट के लिए स्टीम कर लेना है। इस तरह से आप इसको फैला दीजिए और ऊपर से लिड से कवर कर दीजिए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में आलू बहुत अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम हटाएँगे ढक्कन को और देखेंगे आलू हमारे पक गए हैं अच्छे से। अब यहाँ मैंने ठंडे होने के लिए आलू साइड में रख दिए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हम आलू को मैश कर रहे हैं। अब आप कहेंगे यहाँ पर उबले हुए आलू ले सकते थे, लेकिन उबले हुए आलू में पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, इसलिए अगर आप नाश्ते में इस तरह से स्टीम करके आलू डालें ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है। अब यहाँ पर मैं पिसे हुए चावल, मैंने जो चावल भिगो कर रखे थे उनको मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इस तरह से गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया है। फिर से आप बोलोगे कि चावल का आटा यूज़ कर सकते थे, लेकिन नहीं, चावल का आटा यूज करने से नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाता है और इस तरह से पीस कर चावल डालने से नाश्ता सॉफ्ट बनता है। अब यहाँ पर आप वेजिटेबल ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, गाजर, धनिया, शिमला मिर्च और साथ में मसाले मैं ले रही हूँ थोड़ा सा जीरा, हींग और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर और ज़्यादा मसाले हम बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। मैंने थोड़ी सी हरी मिर्ची और थोड़ी सी यहाँ पर लाल मिर्ची ली हुई है। अब हम क्या करेंगे, इस बैटर को हमें अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेना है। इस तरह से आलू को अगर स्टीम करके डालें और चावलों को पीस करके डालें तो नाश्ता बहुत ही अच्छा बनता है। ऊपर से क्रंच रहती है और अंदर काफ़ी सॉफ्ट और जालीदार बनकर तैयार होता है। यहाँ पर हम पाँच मिनट के लिए इसको ढककर छोड़ देंगे और उसके बाद मैं यहाँ पर मिला रही हूँ दो से तीन चुटकी बेकिंग सोडा और साथ में आधा नींबू का रस। इससे ना बेकिंग सोडा बहुत अच्छे से अपना काम करता है और जो हमारा ये बैटर है वो अच्छे से यहाँ पर सेट हो जाता है। तो जैसे ही आप इसमें नींबू डालेंगे, एक ही डायरेक्शन में आपको इसे बहुत अच्छे से फेंट देना है। बैटर एकदम से लाइट हो जाएगा और उसके बाद इस तरह से आपको करना क्या है, हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लीजिए और पानी लगाने के बाद आप इस तरह से हल्की छोटी छोटी सी टिक्कियाँ बनाकर डालेंगे और आप देखिएगा ये टिक्कियाँ गुब्बारे जैसी फूल कर हो जाती हैं। इसीलिए अगर आप इसको गोल डालेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं और अंदर तक पकेंगे भी नहीं। इस तरह से चपटा करके डालने से होता क्या है, ये अंदर तक पक जाते हैं और बहुत अच्छे से फूल कर ये सॉफ्ट हो जाते हैं। ये यूनिक सी नाश्ता की रेसिपी है। अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। बारिश का मौसम है तो टेस्टी और चटपटा तो सभी लोग बना रहे हैं, तो ये यूनिक सी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। यहाँ जैसे ही हम डालेंगे ना तो थोड़ी देर हमें रुक जाना है और ये जो हमारी कच्चे चावल और कच्चे आलू की भजिया है ना, ये तैरकर अपने आप ही ऊपर आ जाती है। आपको मैं दिखा देती हूँ एक पीस की किस तरह से ये गोल मटोल हो जाते हैं। ये देखिए, मैंने चपटे करके डाले थे और ये कितने बढ़िया से एकदम पकौड़े जैसे गोल गोल हो गए हैं। तो ये ना बहुत ही टेस्टी यूनिक सा नाश्ता है। आपको अगर मतलब कोई आने वाला है तो भी आप इसको बना सकते हैं। बैटर को आप बनाकर फ्रिज में रख दीजिए और जब कोई आए तो आप फटाफट उसको चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी है और खाने में बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पर मैंने इनको इस तरह से प्लेट में निकाल लिया है और आप इनको सॉस के साथ, चाय के साथ या फिर चटनी के साथ सर्व कीजिए। तो मैं आपको इस तरह से तोड़कर दिखा देती हूँ। ये अभी बहुत गर्म है और ये देखिए कितना बढ़िया फूला फूला और एकदम जालीदार नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर ऊपर से ये क्रंची रहता है और अंदर से इसमें बहुत अच्छी जाली आ जाती है। प्लीज़ एंजॉय कीजिए और आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरी, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। और यहाँ पर मैं ना अपने चैनल पर रोज़ शाम को छः बजे एक वीडियो डालती हूँ इस तरह से चटपटे और टेस्टी सी कोई भी एक रेसिपी। तो प्लीज़ आप देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। इंजॉय कीजिए टेस्टी सा नाश्ता।